400 पार 400 क्या 400 पार? स्वास्थ्य के बारे में आपने क्या किया? शिक्षा के बारे में आपने क्या किया? महिलाओं की सुरक्षा के बारे में आपने क्या किया? आप केवल वोट लेने के लिए नफरत की बात, आप राम की बात, कृष्ण की बात। जब आप प्रधानमंत्री बनने के लिए संविधान की शपथ लोगे, अपना मनमानी करने के लिए आप राम की बात करोगे, इलेक्शन आ जाता है, चुनाव के समय हो जाता है तो आपको राम याद आते हैं, मंदिर याद याद आ जाता है। और क्या सनातनी, हम जैसे राम बोले भाजपा का नाम ले तभी सनातनी है। हम मंदिर के विरोधी नहीं, भगवा के विरोधी नहीं, राम के विरोधी नहीं, लेकिन उस पर राजनीति जो करके जनमानस को ठगने का काम कर रहे हैं, इसका हम विरोध करेंगे। अरे डंका तो रावण का भी बज रहा था, वो तीनों लोक पे राज किया था, देवताओं को बंदी बना लिया, जैसे इस समय गोदी मीडिया बंदी, अगर बोलोगे लाइसेंस रद्द, जेल में। तो ये दो चरित्र चेहरा भारतीय जनता पार्टी में डबल इंजन, जो कहने का अर्थ है डबल डबल पाखंडवाद।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले जनता के मन में क्या है उस चीज़ को तो हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले जिस तरीके से ईवीएम को लेकर तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं और MODI जी जो दावे वादे कर रहे हैं कि अब की बार 400 पार, तो इसी चीज़ पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं स्वामी भानु प्रताप जी।
अरे ये 400 पार नहीं है, ये पिछड़ों और दलितों और गरीब जनमानस 90 प्रतिशत प्रतिशत लोगों पे वार है।
हम्म।
400 पार नहीं है। 400 पार, 400 क्या 400 पार? आपने उस बार कहा था यही अच्छे दिन लाएँगे, पहली बार कहे अच्छे दिन लाएँगे, फिर कहे काला धन लाएँगे, 2 करोड़ नौकरी लाएँगे, सबका साथ सबका विकास करेंगे और महिलाओं को सुरक्षा देंगे, बाबा भीमराव अंबेडकर साहब के संविधानों को हम पूजेंगे। आज उन्हीं के लोगों, उनके अनुयायियों को गरीब जनमानस, किसानों और मुसलमानों के ऊपर, पिछड़ों, दलितों, गरीबों के ऊपर आपका अत्याचार केवल बढ़ा है।
नोटबंदी में निकाल दिया था सारा काला धन।
हाँ, काला धन निकाले तो कहाँ गया? नंबर अंग्रेजों के समय का काला धन नंबर 1 करने के लिए नोटबंदी की गई थी। कहाँ गया काला धन? कहाँ कहाँ 15 लाख आया?
अच्छे अच्छे दिन आ गए।
पकड़े तो जा रहे हैं ना, सांसदों के घर में पकड़े जा रहे हैं, सारा काला धन पकड़ा जा रहा है।
कहाँ पकड़े के जा रहे हैं? अरे आप कन्नौज में आप देखो, इत्र व्यापारी के पास कितना आया था, कै करोड़, और वो छत्तीसगढ़िया कहाँ के कै करोड़ आया काला धन का। ये जुमला है, पाखंड है।
राम मंदिर बनवा दिया है, कर दिया वादा पूरा।
राम मंदिर, राम मंदिर सुप्रीम कोर्ट के आदेश से बना है। राम मंदिर और सुप्रीम कोर्ट के आदेश से आदेश हुआ है, जनता का पैसा लगा, उसमें भारतीय जनता पार्टी का कुछ नहीं है। और
बनवाया उन्होंने ही है,
सरकार तो इनकी है।
हाँ?
बनवाया उन्होंने ही, आदेश सुप्रीम कोर्ट।
क्या बनवाया है? आदेश, आदेश वही किए, कोर्ट ने आदेश किया। शंकराचार्य तो कहे थे अनिष्ट होगा, 7.5 करोड़ का दीपक भस्म, भस्म हो गया। आज वही भद्राचार्य रामा, राम भद्राचार्य जी जो थे, कह रहे थे कि जो मंदिर में जाता है वो हॉस्पिटल में नहीं जाना होता है। आज देखिए भगवान कितने लोग लिख रहे हैं, मैंने सोशल मीडिया पे देखा कि आपको मंदिर जाना चाहिए, मंदिर आप अनिष्ट काम मत करो, धर्म में राजनीति मत ला, मत मत लाओ।
ये राम विरोधी साबित कर देंगे आपको फिर।
राज अरे राम विरोधी हमको क्या साबित करेंगे? हम उस राम को मानने वाले हैं। हमारे यह मंदिर शरीर है और इसमें जो श्वासा चलती है यही हमारे राम है। जब जिस दिन श्वासा निकल जाती है तब बोला जाता है राम नाम सत्य है।
हम्म। सत्य है।
ये राम हमारे अंदर हैं, हम राम हमारे अंदर हृदय में राम रहते हैं। हमें हमारे लिए दुनिया में सब लोग एक हैं, जातियां तो दो हैं, एक असुरी हैं और एक दैवी हैं। जब असुरों के राज पर केवल आप आसुरी प्रवृत्ति से जो लोग चलता है उसे लोभ होता है, माया होता है, जनता में जनता में कोहराम फैल जाता है। कोरोना महामारी में जनमानस तड़प तड़प के मर जाता है। पैदल चल चल के महिलाएं हमारे गरीब किसान का हजार हजार किलोमीटर चलता है। आपकी गलत नीति नियत के कारण आप नोटबंदी करते हैं, गलत नीति नियत के कारण महंगाई आ जाती है, जीएसटी आ जाती है। आप आप अग्निवीर जैसी योजना ला करके उनको शहीद का दर्जा नहीं मिलता है। आप केवल जब मंदिर जब इलेक्शन आ जाता है, चुनाव के समय हो जाता है तो आपको राम याद आते हैं, मंदिर याद याद आ जाता है। अब हम राष्ट्र को ये करने देंगे। भाई दो करोड़ नौकरी कहाँ गई, कहाँ गई? गैस का गैस का सिलेंडर गैस गैस का गैस का सिलेंडर कहाँ गया?
टाइम लगता है हर चीज में, टाइम लगता है हर चीज में, अभी दस साल ही तो हुए हैं।
अब पेट्रोल पेट्रोल सस्ता हुआ, पेट्रोल सस्ता हुआ, सबका साथ आया, मणिपुर क्यों जला? पुलवामा में हमला हुआ था, उसकी रिपोर्ट कहाँ है? यह सब नहीं पता चला। आज
डंका जो बज रहा है विदेशों में।
अरे डंका तो रावण का भी बज रहा था, वो तीनों लोक पे राज किया था, देवताओं को बंदी बना लिया।
हम्म।
जैसे इस समय गोदी मीडिया बंदी, अगर बोलोगे लाइसेंस रद्द, जेल में ईडी सीबीआई, उन्होंने शनिदेव को बंदी बना लिया था, तीन लोक पे राज था। लेकिन क्या हुआ? एक लख पूत सवा लख नाती, अता रावण घर दिया न बाती।
ओह क्या बात है।
ये समझ रहे हैं? तो अहंकार में मत जाइए जो सत्ता के लोभी होते हैं। मैं ये कहना चाहता हूं, अंधभक्ति में मत जाओ।
हम्म।
ये देश हमारे पूर्वजों ने अपने प्राणों की आहुति दे करके अंग्रेजों से और मुगलों से आजादी दिलवाया और संविधान मिला। संविधान के तहत आज दलितों के ऊपर हमला हो रहा है, आदिवासी के नाम पे, जात के नाम पे, पिछड़ों के नाम पे, मुसलमान के नाम पे, हिंदू के नाम पे, मुसलमान के नाम पे।
हम्म।
ये संविधान कहता है, आप कहो आप कॉलेज कितने बनाए, आप हॉस्पिटल कितने बनाए, आप
शासन शासन व्यवस्था तगड़ी है।
हर राज्य में एम्स, हर जिले में एम्स पहुंच गया।
वो शब्दों से पहुंचा। आप कोरोना महामारी में इनसे पूछा गया तो ऑक्सीजन की कमी से कितने लोग मरे, तो बोले एक भी व्यक्ति नहीं। आप जा करके ग्रामीण अंचल में देख लो, किसी जिला में देख लो, मैं उत्तर प्रदेश में आप देख लो, किसी जिला में डबल इंजन की सरकार है, डबल डबल वहां कैंसर के, आज कैंसर के मरीज कितने लोग मर रहे हैं।
आप देखो गांव-गांव में फला आदमी कैंसर से मर गया, आप कोई दवा का व्यवस्था नहीं, आप कोई एक चले जाते हैं महाराष्ट्र में, कोई एक टाटा हॉस्पिटल में जाने का काम करते हैं। आप क्या बात कर रहे हैं? स्वास्थ्य के बारे में आपने क्या किया? शिक्षा के बारे में आपने क्या किया? महिलाओं की सुरक्षा के बारे में आपने क्या किया? आप केवल वोट लेने के लिए नफरत की बात, आप राम की बात, कृष्ण की बात, हिंदू की बात, मुसलमान। अरे कोरोना आया था तो कौन हिंदू था, कौन मुस्लिम था? बेटा माँ की, बेटा जो हम माँ की बाटी को नहीं छूने के लिए तैयार हुआ, बाप को नहीं छू रहे थे, कहाँ गया हिंदू तो तुम्हारा? जब अपने जीव पे आता है, प्राण पे आता है, तो कोई धर्म कोई नहीं होता। धर्म ये होता है कि जिस गति से हमें मोक्ष की प्राप्ति हो वही हमारा धर्म है। धर्म ये होता अपने चित्तवृत्तियों को अपने बस में करना ही धर्म होता है। लोभ जहां होता है वहां धर्म नहीं होता, जहां कपट होता है वहां कोई पूजा नहीं होती है। इसलिए सबसे बड़ा मंदिर हमारा देश का है PARLIAMENT. PARLIAMENT में जब तक समाजवादी विचारधारा के लोग नहीं पहुंचेंगे, जिनका आस्था विश्वास संविधान में हो, तब तक इस देश का कल्याण होने वाला नहीं है।
कौन समाजवादी, कौन किस समाजवादी की बात कर रहे हैं?
समाजवादी वही INDIA गठबंधन और उत्तर प्रदेश में AKHILESH YADAV INDIA गठबंधन, यही संविधान जिन्होंने अखिलेश भी कहे हैं कि अगर मेरा पीडीए ही भगवान है, मेरा पीडीए भी भगवान है। यही तो कबीर साहब कहे थे, समाजवादी थे, रविदास कहे थे कि चलती कहे पाथर पूजे हर मिले तो मैं पूजूं पहाड़, इससे भली है चाकिया कि पीस खाए संसार।
INDIA अलायंस की बात कर रहे हैं आप।
INDIA alliance, INDIA alliance Pakistan का पार्टी है,
INDIA अलायंस के मेन बंदे तो पार्टी बदल ली उन्होंने तो, नीतीश कुमार ने।
कौन बदल लिया? अरे नीतीश कुमार, नीतीश कुमार की नस पकड़ गई ईवीएम सेटिंग की बात। नीतीश कुमार घूम घूम के गठबंधन का चला रहे थे, आज नीतीश कुमार को किस अध्याय में लिखा जाएगा, इतिहास में क्या क्या लिखा जाएगा?
लोग कह रहे बिखर गया INDIA INDIA
वो बोले कि मैं मर जाऊंगा नहीं जाऊंगा। नीतीश कुमार का दरवाजा बंद हो गया। नीतीश कुमार की राजनीतिक हत्या भारतीय जनता पार्टी दबाव में करवा दी। नीतीश माने नीतीश की चर्चा ही बंद हो गई। आज देखिए नीतीश के आते हुए पिछड़ा आयोग, एससी एसटी आयोग सब भंग कर दिया गया।
अरे INDIA गठबंधन के सारे नेता भ्रष्टाचारी हैं, तभी तो ईडी रेड मार रही है।
हाँ, यही यही भ्रष्टाचारी हैं आज अजीत आज, अजीत पवार जी, शुभेंदु अधिकारी जी, जो इनके यहाँ आ गए वो ही जो है वॉशिंग मशीन जिसे कहा जाए, या कौन सा मंत्र आया है कि मार दिए और भ्रष्टाचार से सही हो गए, यही है ये।
देखिए इधर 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 देखिए। हम्म हाँ अब सुधर गए।
अब आज ये सवाल है, आप मुद्दों पे, विकास पे, जनमानस पे आप सरकारी भारत रत्न दे रहे हो। मुलायम सिंह यादव को नहीं चाहिए, कांसी राम को नहीं चाहिए। आप अब राम लला का निकाले, ठीक है, मंदिर बना, हम हम मंदिर के विरोधी नहीं, भगवा के विरोधी नहीं, राम के विरोधी नहीं, लेकिन उस पर राजनीति जो करके जनमानस को ठगने का काम कर रहे हैं, इसका हम विरोध करेंगे। आपने वादा जो किया था, आप, आप शपथ लिए थे तो संविधान के लिए थे, सब संविधान की शपथ माने कसम है, उस कसम को आपने पूर्ण किया। जब आप प्रधानमंत्री बनने के लिए संविधान की शपथ लोगे, अपना मनमानी करने के लिए आप राम की बात करोगे, तो ये दो चरित्र चेहरा भारतीय जनता पार्टी में डबल इंजन, जो कहने का अर्थ है डबल डबल पाखंडवाद।
स्वामी जी शासन व्यवस्था तगड़ी है सलमान अजहरी को गिरफ्तार कर लिया गया तुरंत एक्शन से। हेट स्पीच फैला रहे थे।
अरे हेड स्पीच वो क्या फैला रहे थे जो संसद में ये रमेश और बिदुड़िया और ये अनुराग और क्या क्या बोल रहे थे, ये क्या फैला रहे थे। विश्व देख के शर्मसार हो गया कि भारत का PARLIAMENT जिसे महात्मा गांधी रहे हों, पंडित जवाहरलाल नेहरू से लेकर के तमाम हमारे ये सरदार भाई पट, पटेल से लेकर के ये भारत वो था कि आज दूसरी PARLIAMENT में बोला जा रहा है एक जात विशेष के नाम पे, उनके ऊपर क्यों नहीं एफआईआर होता, उनको क्यों नहीं, उनको क्यों नहीं गिरफ्तार किया जाता।
आपको तकलीफ है इन्हें गिरफ्तार कर दिया है।
ये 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 गिरफ्तारी अगर ये इन, इनका है, अगर नफरत फैलाने का स्पीच है तो उनका कौन स्पीच है, उनको भी गिरफ्तार करिए, नहीं तो इस मुफ्ती साहब को आप तुरंत रिहा करिए।
रिहाई की मांग कर एक सनातनी होने के बावजूद हेट स्पीच दिया उन्होंने।
अरे सनातनी क्या है, सनातनी क्या है? सनातनी तो यही है, न्याय दो। और क्या सनातनी? हम जय श्री राम बोले, भाजपा का नाम ले तभी सनातनी है, तभी सनातनी। वाह, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया, यही सनातनी है।
तो तो जो गिरफ्तार किया है उसकी रिहाई की मांग कर रहे हैं आप लोग।
एकदम करेंगे, नहीं तो इनको भी गिरफ्तार करिए। बहुत लोग देश में बोल रहे हैं, कोई हिंदू राष्ट्र की बात बोल रहा है, कोई मुसलमान की बात कर रहा है, कोई नफरत फैलाने के लिए बात कर रहा है। ये केवल सोची समझी रणनीति है, नफरत फैला करके हिंदू मुसलमान करवाना चाह रहे हैं, उसी पे 24 का फिर चुनाव करवाना चाह रहे हैं, क्योंकि इनका फिर हिंदू कार्ड के अलावा, क्योंकि जनमानस में उन्होंने किया नहीं कि 2 करोड़ नौकरी का सवाल ना हो, गैस सिलेंडर का सवाल ना हो, पेट्रोल का सवाल ना हो, देश की सीमा का सवाल ना हो, महिलाओं की सुरक्षा का सवाल ना हो, किसानों की आय दुगना हुई कि इसका सवाल ना हो, आपने एम्स हॉस्पिटल बनवाया, यूनिवर्सिटी कितना बनवाया, कितना और विकास का किया, इस सब सवालों को ध्यान से भटकाने के लिए इस तरह से हिंदू मुसलमान किया जा रहा है। और इसको समझना होगा देश का नौजवान, किसान, गरीब तबका, पिछड़ा, अति दलित, 90% जनता अगर नहीं, नहीं, नहीं समझी तो फिर वही 10% लोगों का जैसे हजार हजार करोड़ रुपया उनका माफ कर दिया गया, किसानों का नहीं माफ किया गया। इसको समझा, समझ के 24 का चुनाव होगा संविधान लोकतंत्र बचाने के लिए। आप लोगों का बहुत बहुत
क्या भविष्यवाणी है कौन जीत रहा है चौबीस?
ये सत्य जीतेगा और पाखंड हारेगा।
तो सीधे तौर पर सुना आप लोगों ने कि जिस तरीके से मोदी जी कहते हैं मैं खुद ओबीसी हूँ, इतना बड़ा ओबीसी मैं नहीं दिख रहा हूँ, वहीं दूसरी तरफ इनसे जो हमने जाना वो कह रहे हैं कि बहुजनों और दलित समाज के लिए उन्होंने कुछ नहीं करा है। जहाँ तक देखा जाता है 10 साल पर सत्ता में बैठी है सरकार है, लेकिन अभी तक कुछ नहीं करा है बहुजन दलितों के लिए, और खुद कहते हैं मैं ओबीसी हूँ। इसमें आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।